नमस्कार दोसों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शिबी को बदा दी कि अगले चार दिनों के अंदर आप शिबी के घर में दो शक्तियों का दिव्यागमन होने वाला है जहां दोसों और अगले दो दिनों के अंदर आप शिबी का भाग बिलकुल ही तू तो बड़ी एशी खुशकपरी आप शिवी को मिलने वाली है जो कि आप कभी शपने में भी नहीं सोचे होंगी जिया दोस्तों एक प्रकाश्य कहीं कि आपके घर में यद्दी जोती कागपन आप शिवी का पूरा जीवन बदल देगा जिया दोस्तों बशरते हम आप शिवी क के बाद यह दो दिवी शक्ति आप शिवी के घर में दिवी जोती लेकर आने वाले हैं इसे दोस्तों आप शिवी के घर में आपके उम्मीत की नई किरन जागे की आप शिवी का घर बिल्कुल ही अब रोशन होने वाले ही जिया दोस्तों आप शिवी को बता दे वीडियो मे शारे बातें आपकी जुनकाल के लिए बहुत ज़्याद आउश्यक है अगर आप इन्हें अंत तक ध्यान से देख लेंगे तो दोस्तों हम दावे के शाथ कह शकते हैं या दो देविताओं के अशिरबाश आपकी जुनकाल में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी कि दोस्तों अगर आप इनके बताई बातों पर चलेंगे तो दोस्तों आप शिरब की जुनकाल में शारे श्मशाई दूर हो जाएंगे, शारे शक्त आपके जुनकाल से ख Tam हो जाएंगे दोसों आप शिवी को बता दें कि पिछले कईशे में से आपको बहुत शारी कारियों में तरक्की मिली है बहुत शारे आपके कारियों में रुकाउटें भी खत्म हुई है जी दोसों और दोसों कभी कबार आपको यसे गलतियां भी कर देते हैं जिनके कारण आपके जुनकाल से यह देवी दिवता रुष्ट भी हो जाते हैं जी हां दोसों दोसों आप शिभी को बता दें कि आपकी जुनकाल में कई शारे शेक कारे हैं जिन में यह देखते ही देखते बना है लेकिन दोसों कई शारे शेक कारे हैं जिन में आप कुछ गलती कर देते हैं जिन के कारण य आते ही और आपको कारियों में नुक्षान उठाना पड़ता है जिया दोस्तों लेकिन दोस्तों इसका मतलब यह नहीं कि यह देविदियुता आपके उपर प्रशन नहीं है दोस्तों यह देविदियुता आपके शाया बनकर शात रहता है और यह चाहता है कि आप कोई भी गल जें दोस्तों नक्षान का मतलब ये आपको शंके देते ही जें दोस्तों अगर आप至 जंकेतों को और राद्य चर्टेहे हैं। दोस्तों आप शफि को ब्ता दे कि आप पिछले कई शिमेशे आप अपने जुनकाल में प्रिचानियों को देख रही हैं। अपने जुनकाल में कई तरह की आप अर्चने को देख रहे हैं, मुशिवत आपके शाथ एक नैक नई नई आते ही रहती है, जितना आप मेहनत करते हैं, दोस्तों उतना आपको फल नहीं मिल पाता है, शातिशा दोस्तों हम आप शिबी को पता दें, कि पेशा भी आप शिबी करते हैं, जितना आप थोड़े बहुत मुशिवत पेशा को बचाते हैं, तो दोस्तों और आप शिबी को बिदा दें, कि अब आपको दोबारा वक्त मिलने वाला है, जिया दोसों और अब बशी आपको कौँशी बातों का ध्यान रखना है, कौँशी गलती नहीं करना है ताकि यहाद देवीदिवता आप्शे रुष्ट ना हो जाए, दोसों इसके बारे बात करने वाले ही, दोसों हम आप्शे भी को बता दें कि आज के बाद यहाद दोस्तों उन बातों को आपको अपने जुनकाल में बिल्कुल ही धालने नहीं है ताकि दोस्तों आपकी जुनकाल में दोबारा कोई भी इश्य मुश्यवत ना है कोई भी इश्य मंश्याय ना है जिन से आप अपने जुनकाल में तंग हो जाए जिन दोस्तों बहुती शरल और बहुती खाश उपाई बताएंगे जो कि दोस्वों आप शिबिकी जुनकाल के लिए महत्पुन है जो यहाद देवी दिवताओं को प्रिशन करेगा और आपको हमेशा शही कारी करने की ओर लिकर जाएगा जिये दोस्वों आप कभी भी अपने जुनकाल में शे कारी नहीं करेंगे ताकि यह देवी दिवता रूष्ट हो जाए तो दोस्वों शारे बात विशेच है इन बातों को ध्याँश देखिएगा इनसे आप अपने घर अपने परिवार को और अपने जिवन काल को बहुती बहतर दिशा में लिकर जा पाएंगे तो दोस्वों विडियो को आगे बिल्कुली ध्याँश दिखिएगा जी हैं दोस्वों आप शिवी को बिता दें कि अब शे आप शिवी की जुनकाल में राजजियों का निर्वान होने वाले हैं तो एह दोस्वों बात करते हैं शर्व पर्तम दोस्वों जो भी माता लक्शमी और भगवान भूले नात के सच्चे भकते हैं दोस्वों ैनल को शर्व पर्तम सब्सक्राइब कर लें शायरे विद्सवों बैल आइकन को प्रेश करके all पर स्लेट कर दें दोस्वों सच्चे मन से वीडियो को एक पैरिक्ष लाइक करे कमेंट बोक्ष में सच्चे मन से जय मालक्षमी जय भहुलिनात जरूर लिखेगा दोस्वों मातालक्षमی और भगवान भहुलिनात का श्यमत श्यवाद आप शिभी को प्राप्ट होगा जी हां दोसों, तो आई दोसों बात करते हैं, दोसों आप शिपी को बता दें कि आपके जुनकाल में कई शारेशे कारण है, जो कि अंजाने में आप गलती कर देते हैं और आपको नुक्षान उठाना पड़ता है, दोसों हम जानते हैं कि आपके अपने ही लोग शत्रू बन जी हां दोसों, कई बार आप अपने ही लोगों शी परिशान हो जाते हैं, आपके बहुत शारे कारोबार में अर्चने आ जाते हैं, और उन शारे अर्चनों में आपके अपने ही लोगों का हाथ होता है, दोसों हम आप शिपी को बिदा दें कि या शिमे, आप अपने जुन काल में शत्रु घुम रहे हैं उनसे बस आपको शमलना है जिया दोसों आप शिभी को बिदा दे कि आपने पिछले जिवन काल में पिछले श्यमेंटराल में जिसका भी आप भला किये हैं वही लोग आपके लिए बुरे शाबित हुए हैं लेकिन दोस्तों हम जानते हैं कि में कोई छलकपड नहीं है आप साफ दिल की इंसान है और हमेशा आप लोग की भलाई के ही बारे में शुजते हैं अगर कोई इंचान आप शिभी मदद मांगे तो दोस्तों आप उन्हें नाकारते नहीं हैं आपके दिल में आपकी दिमाग में बश यही रहता है कि हमसे जो हो शकता है हम इनके लिए जरूर करेंगे और दोस्तों आप कई बार करते भी हैं जी हैं दोस्तों शादिशा दोस्तों आपको बता दे कि कई बार आपने दूसरों को खुशी देने के लिए खुद को भी गड़े में भर ले हैं और दोस्तों आगे चलकर वो इंशान आपके शात नहीं होते ही, वो इंशान आपको भूल जाते ही, जी है दोसों, और आपको तब जाकर बुरा लगता है, कि हमने अपने जुनकाल में जिसके लिए इतना कुछ किया, इतना उनके शाहता की, उनके लिए दिन और रात तक नहीं देखी, जब उन्होंने जो बोला, हम उनके लिए तैयार उनके लिए खड़े थे, लेकिन वहीं इंशान आज हमको धोखा देती है, हमारी भावनाओं की कदर नहीं की, तो दोस्तों आशे में आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, जी है दोस्तों, और आप इन्हीं शब चीज़ों को देकर कभी कबार खुद ह लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि आप बिल्कुल भी निराश और बिल्कुल भी मायूश मत होएगा, कि दोस्तों किश्मत आपके शाथ है, भगवान की शक्ती आपके शाथ है, या दो दिर्दाओं का श्रवाद आपके शाथ है, जो कि आपको हमेशा नजर लग ग्चलवश्या होंगी बश आपको अब इन लोगों से शावदन होना होगा कौनकी कार्य को करनी होगी और को थ्यांन रखmost नहीं रखते हैं । इंहीं शबी अच्छे भाव के उपर बहुत ज्यादा पर परशन रहते हैं useless गलत भी करती हैं, आप शेह भी करती हैं, फिर भी यो दो दो उताओं का शिरबात आपके शात रहता है, इनका नजर आपके शात हमेशा रहता है, अगर आप कभी कभार गलत शे कोई कारी कर देते हैं, तो दोसों उनमें आपको हरजाना भी भढ़ना पड़ता है, क्योंको दो एक बार नजर अंदाज भी किये हैं, जिनके कारण आपको मुश्युपतों का शामना करना पड़ा है, इसलिए दोसूं आपको अबशे वह गलती नहीं करनी है, जो आपने अंजाने में की है, जिए दोसूं, इसलिए दोसूं आज की इस वीडियो में हम आपके जुनकाल में जो भी आने वाले शुमे की क्रियाएं होंगी, जो भी आने वाले बात होंगी जिनको आपको ध्यान में रखना होगा, उन शुबी बातों के बारे में बात करने वाले हैं। कि जिन्द लोगों पर आपने बहुत एज़ा भरुशा किये हैं उन्हों पर अब आपको बिल्कुल भी भरुशा नहीं करना है आपको अब पहचानना है कि कौन लोग आपके अपने हैं और कौन लोग आपके पराये हैं कौन लोग आपके मुह पर अच्छे बोलती हैं और पी उखाल में कोई भी गलती नहीं होगी और दोसों यही लोग होते हैं जो कि आपको बहकाव में लाकर कोई गलत कारी भी करवा देते हैं कई बार आपको फाशाने की भी प्रयत्न करते हैं जिनसे आपका कारे भंग हो जाए जिनसे आपके शमान में समाज में नाम खराब हो परियाज करते हैं जिया दोसों हलांकि कई बार इन्हों ने आपको जान श्री मारने की भी कोशिश की है और दोसों आप इन बातों को नजर अंदाज भी की हैं कि ये श्रमे की ही दोस है ये गरहों का ही दोस है या फिर ये हमारे किशमत में था लेकिन दोसों हम आपको विदा रखें कि हमेशा आप अपने ही इसे लोगों के शाद गुमें जो कि आपके लिए शगे अपने हैं बोश आपको क्या करना है कि पहचान करना है कि कौन से आपके अपने हैं कौन से पराई दोसों ये हो गया आगे हम आपको बतादे कि ये दो दियुदाओं का अश्य मश्यरब दोसों वे अर्चने शमापत होने वाली है और आपकी रोजगार फिर शे चलने वाले हैं बहुत ही तेजी शे जिन लोग के पास रोजगार नहीं थी दोसों उन्हें शबी कोई अश में मन चाहे रोजगार की प्राप्ति होने वाली है जे दोसों और जो लोग पहले शेही रो है आपके जो कारेस्थान पर दर्जा है उनमें 200 बड़ोत्री होगी और आपके शारे शीनियर आपका शमान भी करेंगे . दोंसों शमी आपके लिए बहुत थे महत्पुन आने वाले हैं दोस्वह को बिताते हैं कि भीचले शमींसी जो भी इनके कारण आपकी जुनकाल में जो शत्रू आपको परिशान कर रहा था, जो आपको बदनाम करने की साजिशें रच रहा था। दोस्थों वहाँ, अब आपको परिशान नहीं कर पाएगा और जो आपको साजिशें रच रहे थे, उनमें वो खुद ही भशने वाले हैं। हमने आपको तो बता ही दिया कि इन लोगों शियाब आपको शावदन रहना है बस दोसों आपको क्या करना है कि जो भी आप कारी कर रहे हैं उन पर यकीन करके कि ये कार हमारी सच्ची हैं दोस्तों एक बात बता दे कि कभी भी आप कोई दोर नमर के काम को मत किजीगा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि ये कारे आपके जुनकाल के लिए बहुत नुक्षान दायक है और ये दो दिवता हमेशा आपके जुनकाल से इने शब कारणों से रूश हो जाते हैं किसी आपको छोटे का अपमान नहीं करना है और ना ही आपको बड़े बुजुरूगों का अपमान करना है नारी का आपको हमेशा शमान करना है अपने घर परवार में हमेशा मिल जुल कर आपको चलना है दोस्तों इन शे ये दो देवताओं का शिरवात आपके प्रवना रहेगा ये देवता इन शे बहुती प्रशन रहते हैं तो दोस्तों इन बातों को आप ध्यान रखेगा और दोस्तों इस बात का आप चिंताव मत किजिएगा कि लोग आपको परिशान गर देंगे दोस्तों जो लोग आपको बदनाम करने की साजिसें कर रहे हैं वो लोग अब खुद ही बदनाम होंगे जी अदोस्तों जो लोग शेडंतर रच रहे हैं वो खुद ही उस शेडंतर में फशने वाले हैं जिये दोस्तों आपको कौशी बातों का ध्यान रखना है दोस्तों आपको अपने जुनकाल में बश इन्ही बातों का ध्यान रखना है किने शब लोगों बश आपको दूरी बना कर रखनी है जिये दोस्तों इन शब रिष्टा आपको बिल्कुल ही तोड़ देनी है जिये दो दोस्तों जो भी लोग शरकारी पक्च में कारीरत हैं उनको शरकार दोड़ा कोई लाब मिल सकता है जिन से आपका शमय और आपके आर्थिस्तेदी बहुत ज़्यादा बहतर होगी यह शमय और इस शमय कुछ जातक को शिश्वाल पक्च से धनलाब की शमानों बर रही है शाद दोस्तों यह आपके लिए शावधानी है दोस्तों आप होते हैं कि आप सबके लिए अच्छे वैवार रखते हैं लेकिन दोस्तों कुछ लोग की पहचान करना भी आपको ज़्यादा वश्यक हैं कि दोस्तों यह शमय कुछ लोग रोते हैं और आपके शाथ नाटक करके देजीएगा हलांकि दोसों इश्यमे घरों की जो इस्तति है आपके शामने विलकूल ये छली विक्ति आने वाले हीं जो कि आपसे सहीुग मांगेंगे और इश्यमे आपको शायोधा रहना होगा दोस्तों आपका जो पेशा है वो फन्षकता है बस दोस्तों इस बात का ध्या देवी है धन की देवी माताक्षमी जिनकाल में पेशों की बारिश करती है वो पेशा आपको दुगनी चोगनी तरफाश ये आपको लाब दिलाती है ये दोस्तों आपके अच्छे कर्म और अच्छे शभाव के वज़ेश ये आपके पास पेशा बहुत ही आता है लेकिं दोस्वों आपके ही गलती के कारण कई बार पेशा आपके हाथों से भी चला जाता है तो दोस्वों आपको अब कौन शी गलती नहीं करनी है दोस्वों पहला तो हमने आपको बता ही दिया कि उन लोगों आपको शात नहीं रहना है शातिशा दोस्तों आपको बिता दें कि अब आपको अपनी जुनकाल में पेशों का विसेज ध्यान रखना है पेशे को दोस्तों कई ऐसे अस्तान पर खर्च मत केज़ेगा जो कि आपके लिए उतना कारगर नहीं है जितना आप शूच रहे हैं दोस्तों हमेशा पेश्य का जो खर्चा है वो दोस्तों सवरी श्मी पर ही किज़ेगा विर्थ के खर्चों में जो इंसान पर जाता है दोस्तों उनके जिवनकाल से धनकी देवी माता लक्ष्मी डूष्ट हो जाती है तो दोस्तों आपको बश इस बात क्या रखना है और धनकी देवी माता लक्षमी के शिरबाश्य अब आने वारे शिव में खुशिया मिलने वाली है धनकी अपार शंभावनाएं बन रही है जिनसे आपको लाब मिले जिनसे आपका आर्थिक्स दती आपके पेशों के जो शमश्या है वो खत्म हो जाएंगे जिहां दोस्तों आप शिवी को बिद्याते की माता लक्षमी के शिरबाश्य धनकी देवी माता लक्षमी के शिरबाश्य अब आपके जुनकाल में धनियों का भी निर्मान होने वाले हैं जिन के कारण दोस्तों आप शुबी की जुनकाल में जो भी मुश्यवत है पेशों को लेकर जो भी शमिशाए हैं जो भी घर में बधाएं उत्पन होती है पेशों को लेकर दोस्तों वो शारे बधाएं अब धिरे धिरे कत्म होने वाले हैं और घर परिवार का महौल आप प्रश्मी कास्रेबाद है उनका नजर आपके परिवार पर हमेशा रहता है तो दोस्वा हमेशा आप अपने परिवार के निल जुल कर चलिएगा बस आप इस बात का दidsंखेगा कि इसी के बातों में आकर आप अपने परिवार के खिलाब बिल्कुल भी मतचाइएगा और लोग दोसों मतलब से ही आपको याद कर रहे हैं बस इस बात के आप ध्यान रखिएगा और परिवार का शाथ आप पिल्कुल ही मत चुड़ीगा दोसों हमारा कहने का अर्थबश यही था शाते साथ दोसों आप शबी को बत्यादें कि दूसरा जो देवता है वह है दोसों देवों के देव महादेव पिछले पांश शालों से आपके घर प्रिवार पर इनका नजर है जिन के कारण दोसों आपको कवशारी संकुनों से भी भगवान भोलेनाथ ने बजाए हैं बहुत शारेशे बधाएं आपकी जुनकाल में आई थी बहुत शारेशे दुरगटनाएं आपकी जुनकाल में आई थी जिनसे श्वेंग देवों की देव महादेव ने आपकी रक्षा किया है और दोस्तों बहुत शारी कारियों में आपको मदद भी की है जिनसे आप बहुत दोस्तों अब आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है दोस्तों बस आपको अपने जुनकाल में अभी ही करना है कि शमय निकालकर आपके जुनकाल में जतना भी शमय हो, जितना भी कारी हो दोस्वं उन्षबी कुप करने के बाद थोड़ा शाह समय आप अपने देव देताओं के लिए जरूर निकालीगा क्यों दोस्वं ये आपके इस्ट देव हैं, ये आपके धन के मालिक हैं, ये आपके और दोसों बिदी बिदान के शाथ आप शमी निकालकर भगवान भुलेनात की पुजा जरूर कीजीगा दोसों इंशे भगवान भुलेनात आप शे कभी भी रुष्ट नहीं होंगी और आपकी जुनकाल में जो भी बदाएं आएंगी दोसों उन्हें यह हर लेंगे और दोसों आने वाले शमी भगवान भुलेनात के शिर्बाद से और जो आपके घरहों में इस्तिती मर रही है इनके नुश्वार कौन से बदलाओ देखने को मिलेंगे दोसों हम आप शिबी को बदा दे कि यह जो दो देव दिताओं का शिर्बाद है इनके कारण जो भी रहे था वो दोस्तों हमेशा सफल सरा था लेकिन दोस्तों अब आपको शफलता आवशी मिलेगी यहाद दो देविदिवताओं का शिरबात आपके शाहत है और गर्णों का यहीं शंकेत है कि जो भी परिशानी आपको जिस रचेतर में मिल रहा थी वह आपको खत्म होने वाली है और दोस्तों आप शिरबी की जुनकाल में यह जो देविदिवता है इनका विशेष किरपा बना रहेगा इनका विशेष नजर बना रहेगा दोस्तों आप शिरबी को बता दें कि माता लक्षमी शिर्फ आपके ही जुनकाल में एशा रहष खोलने वाले हैं जिन से आपक और आपके अच्छे श्रद्धा के कारण या दो देवी देवता आपके जुनकाल में हमेशा प्रेशन रहते हैं जी हाँ दोस्तों शादिशा दोस्तों आपको बता दें कि माता लक्षमी उनके जुनकाल में रुष्ट हो जाती है जो अपने घर में पती पतनी आपश में लड़ाई करते हैं और हमेशा पती अपने पतनी का अपमान कर देते हैं तो दोस्तों शादिशा में माता लक्षमी उनके जुनकाल से रुष्ट हो जाती है तो दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है हमने आपको पहले ही बताए हैं कि किशी भी नारी का आपको पनना नहीं करना है इनसे दोसों धनकी देवी मातालक्षी में हमेशा रुष हो जाती है तो दोसों इस बात का आपको ध्यान रखना है कि घर में कभी भी आपको इशी होहला का महौल नहीं करना है नहीं लड़ाई पर हो गर में हो कारेस्तल पर हो कहीं पर जाने हो बस आपको अरृत का शमान करना है कि रहा और दो वह बहुत कर भिंखी और कि यह और दोस्तिक की रहोगी और九 जल्ठी आपके बर हनों कीघोले careful मैंने हमेशिए Yep चाने में करेंगी तो दोस्तों आपके जुनकाल के लिए बहुती बड़ा मुशिवत का ये कारण बनेगा तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखें अगर आपको कोई और कोई इसतरी एशा हो जो जुरूत मंद हो जो आपसे स्योग मांग रही हो तो दोसों उनकाप जरूर ही शयू कीज़ेगा कभी भी किसी औरत को ठगने की आप कोशिश भी भूल कर भी मत कीज़ेगा दोसों ये आपके जियुनकाल में मातालक्षमी की प्रिक्षा हो शकती है दोसों आपको अपने जियुनकाल में एशी बातों का देनकना ह इसे दोस्वों धन की दिवी माता लक्षमी बहुत ही ज़़ा प्रशन होती है और धन में जो दिक्कत आती है धनाने में जो दिक्कत आती है जो पेशे की समयशाय बढ़ने लगती है रोजगार की जो शमयशाय बढ़ने लगती है दोस्वों इन्हें शभी के कारण होती है तो दोसुं तो दोसों इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है शातिशा दोसुं हम आपको बता दें कि महादेव आपश्री कभी कभी रुष हो जाते हैं दियो दोसुं आप लोग शौमवार के दिन अगर नौन्वेच खाते हैं मांश मंदरा का शेवन करते हैं तो दोसुं इस शे महादेव रुष हो जाते हैं आप इस बात का ध्यान रखें और दोसुं अगर आप महादेव यानि शिविके मंदर में कभी भी जाते हैं कभी भी उनके जुनकाल में आप हाजरी लगाते हैं तो दोसुं वहाँ पर कोई भी खाली बेठा दिख जाए तो दोसुंने आप परशाद को अवश्य खिलाईएगा दोस्वें इंश्य आपके मन ही नहीं आपके हिर्देवी शंतु चोते हैं इस ये महादेव आप शी जादा आपके हिर्देश से प्रश्ण होते हैं आपके इन्य देकर वो बहुत जादा प्रश्ण होते हैं जे दोस्वों, महादेव हमेशा आपके ही अंदर बेठा रहता है, जे दोस्वों, अगर आप उन्हें परशात खिलाएंगे, तो दोस्वों, आपके मन आपके हिर्दे परशन होगी, तो महादेव भी आपशी परशन होगी, बस आप इस बात का दिन रखें, दोस्वों, बात बहुत ज्यादा मैटपुन और बहुत ज्यादा खाश है दोस्तों अगर आप इन्हें ध्यान में रखेंगे तो दूसं से आपको बहुत ज्यादा लाब होगा दोस्वों अगला हम आप शीवी को विदा दें जिनसे महादेव आप शीवी कभी कभी नराज हो जाते हैं जो दोस्वों आपके घर की शफाई कर्मी हो या फिर शफाई वाला हो या फिर कोई भी गरीब मजदूर हो जो दोस्तों इशाव्यक्ति है जो अपने डेली के कारिकर के पिशिक माता है और अपना जिवने यापन करता है उनको जो इंशान परिशान करता है उनके उपर महादेव का किरपादिश्टी कभी भी नहीं होता है जो दोस्तों इस बात क्या दिन रखेगा उन्हें जो परिश करता है उनके जुनकाल में महादेव की कुद्रिष्टी उत्पन होने लगती है और जो लोग मेहनत करते हैं मजदूरी करते हैं और अपने मेहनत से अपने जुनकाल में खाते हैं तो दोसों उनके जुनकाल में महादेव की किरप्रदिष्टी हमेशा मिलती है उनको भले ही थो बड़े मुकाम को हासिल करते हैं तो दोस्वों आपको बश इन बातों का देन रखना है कि अपने जुनकाल में जो भी एशे लोग हो जो एशे गरीब मजदूर हो हशाय व्यक्ति हो उनके उपर अर्तियाचार नहीं करना है और अगर आप देख भी रहे हैं तो दोस्वों उन है वो अपने कारशी जा रहे हैं दोस्वों ध्यान रखेगा कि अगर आप इशा करेंगे तो महादेब की नजर महादेब की किरपादिश्टी आपके शाथ है इन्हें नजरिंदाज करने से दोस्वों आपको दोश लगेगा इस बात का आप खास ध्यान रखें महादेब च शाथ है ये शमच कर आपको उनकी मदद करना है जितना आप से होश के दोस्वों बश आपको नजर मोड कर नहीं भागना है जितना अगर कोई वेक्ति किसी गरीब और मजदूर का मज़ाग उड़ाता है तो दोस्वों उन्हें आपको शबग भी शिवखाना है कि ये की नजरों में हमेशा ही उच्च अस्थान की प्राप्ति करेंगे और महदेव हमेशा आपको शारी कार्यों में श्फलता दिलाएंगे जीये दोस्वों शाद शाद दोस्तों हम आक्षिवी को बता दी कि जो लोग छोटे बच्चों पर बेवजा हाथ उटाते हैं बेवजा ही छोटे बच्चों को प्रिशान करते रहते हैं तो दोस्तों एश्य जिवनकाल में महादेव कभी वे प्रशनर नहीं रहते हैं जो लोग एशा कारी करते हैं, उनके जुनकाल में महादिब हमेशा अप्रशनर रहते हैं, चोटे बर्चों के अंदर हमेशा भगवान का वाश होता है, जेतों कुछ लोग अपने जुनकाल में माता पिता को परिशान करते हैं, जेतों माता पिता की आग्या का पालर नहीं करत जो लोग अपने जुनकाल में इशाकारी करते हैं, दोस्वों जो लोग माता पिता को तकलिफ देती हैं, उनकी बातों को नहीं मानते हैं, उनसे हमेशा भगवान नाराज रहता है, दोस्वों बश यही सब गलतियां है, जो आपको भूल कर भी नहीं करना है, अपने जुनकाल जे दुस्वां, अब आपको कौनु эксперat का और ध्यान रखना है दुस्वां कभी का बार कई लोग किन्रों का आपमान भी कर देते हैं जे दुस्वां, किन्रों को अपने कलत सब्दों का परियूग करके उन्हें कलत बात बोल देते हैं दोसों बश यह जब बहुत बड़ी गलती होती है दोसों जो किंदर होते हैं खुद नहीं बनते हैं दोसों ने भगवान बना कर भेजते हैं और भगवान की बनाई हुई चीजों पर अगर आप हाशेंगे भगवान की बनाई हुई चीजों को आप मजाग उड़ाएंगे तो बे जुवान जानवर और पश्यू को मारना पिठना जितुसु बहुत चारशे लोग हैं कि बेजुवान जानवरों को परिशान करते हैं जितुस, इस शनदेव का परकोप लगता है जितुस आप शबी को बता दे कि इन शे शनदेव को जो बादाये है वो वेक्ति के जुनकाल में आती है और बहुत शारे मुशिवत उनके जुनकाल में चारों तरफशे घिर लगते हैं यह दोसों काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं जो लोग इन शबी बातों को लेकर शावधा नहीं रहते हैं जो लोग इने दानदाज करते हैं दोसों उनके जुनकाल में शनेदेब की कभी किड़पादिष्टी नहीं रहती है। दोसों तो दोसों आप शुबी को बता दें कि अब आपको अपने जुनकाल में अगर आप इशा कर रहे हैं तो दोसों इन शुबी को आपको भूल कर भी छोड़ देना है। दोसों अगला जो बात है वो बहुत ही शरल है, दोसों ध्यान से सुनिएगा, दोसों इनशे आपको काफी धनलाब होगा, हर छेतर में काफी तरकी आपको देखने को मिलेंगी, दोसों आपको शौमवार की दिन दूद, शौमवार की दिन कच्चे दूद में जल मिलाकर अदिकाल में हो शके दोस्तों शुम वार के दिन आप गरीब लोगों की सहता जरूर किजेगा दोस्तों खास इस बात करें जो भी मंदिर के शामने गरीब बेटे होते हैं उनके शाहता अगर आप करते हैं तो दूस्तों बोलेनात और शनिदेब दोनों ही इनसे प्रेशन होते हैं इनसे जो व्यक्तिर जो चाह मंदिर में लेकर जाते हैं उनकी एक च्छा पूरी हो जाती है जिया दोस्तों तो अगर आप कभी मंदिर जाएं तो दोस्तों इस बात किते हैं रखें कि वहाँ पर बेठें जो भी आपके घर में आते हैं दोस्तों इनके लिए आपको कौन शे बातों का ध्यान रखना है कौन शे कारें को करना है दोस्तों आप शेव को बता दे कि आपको प्रती दिन शुभा जल्दी जगना है और जगते हुए ही शुरुदेव को जल अर्पित करना है इसी दोस्तों जल् नोक्री मिलेगी और शंभावनाएं आपकी जुनकाल में बढ़ने वाली है नोक्री को लेकर और शार्च साथ दोस्तों शुकरवार के दिन आपको माता लक्षमी के भी पूजा राचना करने हैं और माता लक्षमी का आपको मंत्र ओम भूर भुवश्वाहा इस मंत्र का आपक शार्चने श्रमापत हो जाएंगी तो दोस्तों इन बातों का आप ध्यान रखिएगा फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शुबी का धन्यवाद आप शुबी का दिन शुब हो मंगला